Hello everyone, welcome to this channel. So इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे HTET के लिए हमारे पास जो आपको पता है HTET PGT और जितने भी हमारे लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 सबके जो HTET exam वो होने जा रहे हैं। तो मैं स्पेशली आप लोग के साथ बात करूंगा HTET PGT में chemistry सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो chemistry सब्जेक्ट से रिलेटेड अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो, आप Msc chemistry हो, तो आप डेफिनेटली इस एग्ज़ाम को दे सकते हो। और अगर आपको हरियाणा के अंदर, ठीक है, LECTURER की पोस्ट के लिए लगना है तो सबसे पहले आपको पता है आपको HTET PGT का एग्ज़ाम क्वालिफाई करना पड़ेगा। अगर आप ये एग्ज़ाम ही नहीं क्वालिफाई करोगे तो आप LECTURER वाला एग्ज़ाम ही नहीं दे पाओगे। तो it is a minimum criteria for being lecturer in the Haryana. So उसके लिए आपको एक प्रॉपर स्ट्रेटजी को अपनाना पड़ेगा। ठीक है, प्रॉपर स्ट्रेटजी मतलब आप लोग को पता है अगर टोटल आपके 150 मार्क्स का पेपर होता है तो 150 मार्क्स में से अगर आप 90 प्लस स्कोर करते हो, 90 या 90 प्लस स्कोर करते हो तो आपका HTET क्वालिफाई माना जाता है। तो आपका HTET क्या हो जाता है, क्वालिफाई। अगर जो कैटेगरीज हैं उनके लिए शायद 84 मार्क्स का जो क्राइटेरिया होता है, बट बाकी जनरल कैटेगरी के लिए अगर आप स्टूडेंट्स हो तो 90 प्लस पे आपका सिलेक्शन हो जाता है। और ये क्वालिफाइंग एग्जाम होता है। ये क्या होता है, क्वालिफाइंग एग्जाम होता है। तो इसके अंदर, ठीक है, कट ऑफ नहीं जाती, सिंपल आपको 90 मार्क्स लेने हैं, आपका एग्जाम क्या हो जाएगा, क्लियर। इसमें देखो दो सेक्शन होते हैं, एक होता है सेक्शन ए जो होता है हमारे पास कॉमन पार्ट, सेक्शन ए होता है जिसमें हमारा होता है कॉमन पार्ट जो होता है 90 मार्क्स का, जो कितने मार्क्स का होता है, 90 मार्क्स का। और 60 मार्क्स का आपका होता है सब्जेक्ट। 60 मार्क्स का क्या होगा, सब्जेक्ट। जैसे अगर आप chemistry में दे रहे हो तो आपका 60 मार्क्स का क्या आएगा, chemistry का पोर्शन आएगा। तो जनरली students कॉमन पार्ट में थोड़ा सा कम स्कोर कर पाते हैं, ठीक है ना, कई बार पैडागोजी डिफिकल्ट आ जाती है। तो जो students प्रॉपरली प्रिपेयर कर रहे हैं तो उनको chemistry में 60 आउट ऑफ 60 मार्क्स लेने चाहिए, उनको 60 आउट ऑफ 60 मार्क्स लेने पड़ेंगे, तब वो ईजिली इस एग्जाम को क्वालिफाई कर देंगे। एक्चुअल में जो लेवल होता है क्वेश्चंस का वो क्या होता है, ईजी होता है। लेवल ऑफ क्वेश्चन क्या होता है, ईजी होता है। और इस बार तो सिलेबस भी रिड्यूस कर दिया गया है। ये मैं जो सिलेबस आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ ये लास्ट टाइम का सिलेबस है, बट सिलेबस क्या हो चुका है, काफ़ी रिड्यूस हो चुका है। स्टूडेंट सिलेबस क्या हो चुका है, काफ़ी रिड्यूस हो चुका है। और लास्ट टाइम जो पेपर आया था वो इस रिड्यूस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आया था। तो इस साल भी सिलेबस में कोई चेंज नहीं होने वाला, जो लास्ट टाइम का सिलेबस था वही आपको सिलेबस देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है, Chemistry के सिलेबस में सब्जेक्ट रिलेटेड पेडागोजी, मतलब Chemistry के सब्जेक्ट रिलेटेड आपसे पेडागोजी पूछेंगे, बट लास्ट टाइम इस तरह का कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, ठीक है। तो 60 आउट ऑफ 60 क्वेश्चन थे जो वो Chemistry से ही पूछे गए थे। क्लियर students? तो अब देखो कौन कौन से टॉपिक हमने पढ़ने हैं। तो कुछ टॉपिक्स इन्होंने नाइन्थ टेंथ लेवल के दे रखे हैं, like matter in our surrounding, matter around us pure, atoms and molecules, structure of atom. तो केमिकल इक्वेशन एंड रिएक्शंस होगी, एसिड बेस Chemistry होगी, मेटल्स नॉन मेटल्स हो गई, and carbon and its compounds. अगर आप इसको ध्यान से देख पा रहे हो students, तो ये आपके नाइन्थ और टेंथ के चैप्टर्स हैं Chemistry के, नाइन्थ और टेंथ के चैप्टर्स हैं। अगर आप इलेवन ट्वेल्थ पढ़ लोगे तो ये नाइन्थ टेंथ वाले चैप्टर्स आपके ऑटोमेटिकली क्या हो जाएंगे, कवर हो जाएंगे, बिकॉज नाइन्थ टेंथ लेवल पे काफ़ी बेसिक लेवल होता है, बस उसी को आपको एक्सटेंड करके यहाँ पे पूछ सकते हैं। उसके अलावा इलेवंथ लेवल के देखो, इलेवंथ में आपको मोल कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आएगा, ठीक है, स्ट्रक्चर ऑफ एटम से आएगा, पीरियोडिक टेबल से आएगा, केमिकल बॉन्डिंग से आएगा, उसके अलावा थर्मोडाइनमिक्स से आएगा, इक्विलिब्रियम से आएगा, रिडॉक्स से आएगा, ऑर्गेनिक Chemistry के प्रिंसिपल्स और हाइड्रोकार्बन्स। देखो ऑर्गेनिक Chemistry के जो प्रिंसिपल है इनमें आईयूपीएसी कवर हो जाता है, ठीक है, आइसोमेरिज्म कवर हो जाता है यहाँ से, क्लियर। आइसोमेरिज्म के अलावा आपकी जो एनालिटिकल टेक्निक्स है, ठीक है, क्वालिटेटिव एंड क्वालिटेटिव एनालिसिस है, ठीक है, उन सब का पोर्शन यहाँ पे कवर हो जाता है। तो ये आपका इलेवंथ का सिलेबस हो गया और ये फाइनली आपका दिया हुआ ट्वेल्थ का सिलेबस। तो अगर आप देख पा रहे हो तो ये जो सिलेबस दिया है ये अपडेटेड एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग है, जो आपकी लेटेस्ट एनसीईआरटी चल रहे हैं, अपडेटेड एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही सारा सिलेबस है। तो ये सारा सिलेबस है किसके अकॉर्डिंग है students, अपडेटेड एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। मतलब जो आपके पास एनसीईआरटी में सिलेबस होता है वही सेम सिलेबस आपको HTET के अंदर देखने को मिलेगा। लाइक आपको पता है कुछ चैप्टर होते हैं सॉलिड स्टेट, वो यहाँ पे एनसीईआरटी से कट चुका है, तो यहाँ से भी उन्होंने काट दिया। एक चैप्टर होता था पॉलीमर, पहले बहुत क्वेश्चन आते थे HTET में, बट पॉलीमर सिलेबस से कट चुका है, ठीक है। एक चैप्टर था Chemistry इन एवरीडे लाइफ, ठीक है, उससे भी पहले बहुत क्वेश्चन आते थे Chemistry इन एवरीडे लाइफ, तो वो भी चैप्टर कट चुका है students, क्लियर। तो आप लोग को जो चैप्टर कट चुके हैं उनके ऊपर बिल्कुल भी फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। पहले लास्ट टाइम मैंने भी बच्चों को बोला था कि पढ़ के चले जाएं, क्या पता क्वेश्चन आ जाए, बट लास्ट टाइम क्वेश्चन नहीं आए थे, ठीक है, जो सिलेबस से रिड्यूस था उससे क्वेश्चन नहीं आए थे, इट मीन्स उनको पढ़ के जाने का कोई बेनिफिट नहीं है। अगर आपको पढ़ने भी होंगे तो आप बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे उन चैप्टर्स को पढ़ सकते हो, अदरवाइज आपका मेन फोकस होना चाहिए जो सिलेबस उन्होंने क्या किया है, मेंशन किया है। क्लियर students, इतने पॉइंट्स। आई होप आप लोग को ये वीडियो काफ़ी बेनिफिशियल हो रहा होगा। अब देखो students जनरली पढ़ लेते हैं, तो इसकी बेस्ट स्ट्रेटजी क्या होगी वही मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। देखो बेस्ट स्ट्रेटजी में क्या होगा।
सबसे पहले आपको सॉल्व करने हैं previous year क्वेश्चंस। ये क्या करने हैं, चाहे आउट ऑफ सिलेबस है या सिलेबस के हैं, कुछ नहीं पता उनका बाहर से डाल दें, तो ऑल पी वाई क्यूज आपने सॉल्व कर लेने हैं। आपको छः सात पेपर्स मिल जाएंगे, एटलीस्ट पाँच छः पेपर तो ईजिली अवेलेबल है, ठीक है। चार पाँच तो मैंने अपने यूट्यूब पे कंप्लीटली सॉल्व करवा रखे हैं। तो जो पाँच छः पेपर्स हैं इनको प्रॉपरली सॉल्व कर लेना है और इनके क्वेश्चन हैं जो आपके क्वेश्चन और साथ में आंसर आपके क्या होने चाहिए टिप्स पे। क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिए तो आंसर क्या हो जाएंगे, टिप्स पे हो जाएंगे। अब आप बोलोगे सर आप रटने को बोल रहे हो, रटने को नहीं बोल रहा। देखो लॉजिक क्या होता है, यहाँ पे हमें स्मार्ट स्ट्रेटजी अपनानी होती है। आपको पता होगा कि अगर साठ क्वेश्चन आ रहे हैं तो साठ में से दस से बारह क्वेश्चन, दस से पंद्रह क्वेश्चन तो previous year ही क्वेश्चन डाल देते हैं। वो क्या डाल देते हैं, previous year क्वेश्चन ही डाल देते हैं और विदाउट स्टेटमेंट चेंज, वो स्टेटमेंट को भी चेंज नहीं करते। तो it means यहाँ पे क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा आपको एडिशनल एडवांटेज हो जाएगा, आपको टाइम भी बचेगा एज वेल एज आपका आंसर भी क्या होगा, एक्यूरेटली सॉल्व हो जाएगा। देखो मैंने अपनी ऐप के अंदर, मेरी ऐप का नाम है Chemistry A to Z, वहाँ पे आप एच टेट की टेस्ट सीरीज़ भी ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे आपको एच पी एस सी के नाम से टेस्ट सीरीज़ मिल जाएगी, H P S C P G T की टेस्ट सीरीज़। तो वहाँ पे आप फोर फिफ्टी नाइन में टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर लो, तो उसका क्या बेनिफिट है मैं आपको बता रहा हूँ। ये फोर फिफ्टी रुपीज़ की टेस्ट सीरीज़ है आपको, ठीक है, ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, ज़्यादा सस्ती भी नहीं है, बस ठीक है अफोर्डेबल फीस पे है। आपको ऐप डाउनलोड करनी है chemistry A to Z, play store से मिल जाएगी आपको Chemistry A to Z. तो वहाँ पे आप अगर टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लोगे तो आपको पिछले पांच पेपर्स हैं जो वो ऐप के अंदर मिल जाएंगे। एक तो आप उनको टेस्ट की फॉर्म में दे पाओगे, जो भी टेस्ट है ना उनको आप टेस्ट की फॉर्म में दे पाओगे, मतलब टाइमर के साथ पांच पेपर्स को। उसके अलावा जितने भी टेस्ट हैं उनके video solution आपको मिल जाएंगे, उनके video solution मिल जाएंगे। उसके अलावा उनकी solution पीडीएफ मिल जाएंगे। उसके अलावा आपको हर एक चैप्टर वाइज, चैप्टर वाइज आपको फोर्टी प्लस टेस्ट मिल जाएंगे, चैप्टर वाइज फोर्टी प्लस टेस्ट मिल जाएंगे। और टेस्ट ऐसा नहीं कि अकेले टेस्ट, टेस्ट के साथ आपको मिलेंगे उनके video solutions, टेस्ट के साथ क्या मिलेंगे, video solution, जो कि बिल्कुल ही एच टेट एग्जाम के ओरिएंटेड है। उसके अलावा जब आपका एग्जाम पास आएगा तो आपको पांच मॉक टेस्ट भी उसमें क्या कर दिए जाएंगे, प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। मतलब अराउंड आपको सिक्सटी प्लस टेस्ट मिल जाएंगे जो कि बिल्कुल ही एग्जाम ओरिएंटेड है और एटी टू नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन आपको उन्हीं टेस्ट सीरीज से देखने को मिल जाएंगे, या तो सिमिलर टाइप के होंगे या ऑलमोस्ट वही क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो स्टूडेंट्स इसके लिए आपको करना क्या है, just chemistry A to Z app को डाउनलोड कर लेना है। क्लियर? तो एक तो पहला पॉइंट हमने डिस्कस कर लिया, आपने सारे previous year question solve कर लेने हैं और ज़्यादा हाई फाई नहीं पढ़ना, आपने एन सी ई आर टी को रट लेना है, ठीक है। एन सी ई आर टी की ऑर्गेनिक को तो डेफिनेटली रट लेना है, ठीक है। एन सी ई आर टी ऑर्गेनिक्स पूरी रट लेनी है, इनऑर्गेनिक अच्छे से कर लेनी है आपको।
इनऑर्गेनिक भी पूरे अच्छे से कर लेनी है। उसके अलावा फिजिकल के लिए आपको न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करनी है, फॉर्मूले सीखने हैं और क्या करने हैं, न्यूमेरिकल्स को आपने याद कर लेना है, न्यूमेरिकल को सॉरी फॉर्मूलाज को याद कर लेना है और उनको अप्लाई करना सीख लेना है। फॉर्मूलाज को याद करके आपने उनको क्या कर लेना है, अप्लाई करना सीख लेना है न्यूमेरिकल्स पे। जस्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं स्टूडेंट्स, ज़्यादा बहुत इन डेप्थ क्वेश्चन नहीं आता फिजिकल chemistry से, ठीक है ना। बिल्कुल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आएंगे। अगर आप थोड़ी सी भी मेहनत करते हो, ठीक है, आपने एमएससी की है, अगर आप थोड़ी सी भी मेहनत करते हो, सिर्फ दो से तीन मंथ्स भी मेहनत करते हो, तो ईजिली आप सिक्सटी आउट ऑफ सिक्सटी स्कोर करके आओगे, इस चीज़ की मैं गारंटी दे रहा हूँ। अगर आप दो तीन मंथ्स प्रॉपरली मेहनत कर लेते हो स्टूडेंट्स, तो आप डेफिनेटली सिक्सटी आउट ऑफ सिक्सटी स्कोर करने वाले हो। क्लियर स्टूडेंट्स, आई होप आप लोग को ये वीडियो बेनिफिशियल होगा, कैसे आप एच टेट की प्रेपरेशन को डन कर सकते हो। क्लियर स्टूडेंट्स, अगर कोई भी डाउट हो तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो, या आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। मेरा नंबर है आप eight four three seven zero six eight one six nine, तो इस नंबर पे आप मेरे साथ कांटेक्ट भी कर सकते हो। और अगर आपको बैच ज्वाइन करना है तो आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो Chemistry A to Z, और इस ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मिल जाएगा। Thank you for watching this video.